हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। D-Shine Shot Oral Solution का इस्तेमाल विटामिन डी की कमी और ऑस्टियोपोरोसिस के इलाज में किया जाता है। यह शरीर को कैल्शियम को अवशोषित करने में मदद करता है। मजबूत और स्वस्थ हड्डियों को बनाए रखने के लिए कैल्शियम आवश्यक है। इसका उपयोग तब किया जाता है जब आपका आहार पर्याप्त प्रदान नहीं करता है। D-Shine Shot Oral Solution को आपके डॉक्टर के निर्देशानुसार ही लेना चाहिए। इसे भोजन के साथ या बाद में सबसे अच्छा लिया जाता है, क्योंकि यह आपके शरीर को इसे अवशोषित करने में मदद करता है और आपको अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए इसे नियमित रूप से लेना चाहिए। यदि आप इसका उपयोग ऑस्टियोपोरोसिस के इलाज के लिए कर रहे हैं तो आपको अन्य दवाएं भी दी जाएंगी। यह दवा उपचार के एक संपूर्ण कार्यक्रम का केवल एक हिस्सा हो सकती है, जिसमें आपके आहार में परिवर्तन करना और कैल्शियम और विटामिन की खुराक लेना भी शामिल है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि आपको अपने आहार में पर्याप्त कैल्शियम और विटामिन डी मिले, उन खाद्य पदार्थों के बारे में जानें जिन्हें आपको खाना चाहिए। D-Shine Shot Oral Solution के कुछ साइड इफ़ेक्ट हैं और कोई भी सामान्य नहीं है। यदि आप बहुत अधिक लेते हैं तो आपको कमजोरी, मांसपेशियों में दर्द या आपके मुंह में धातु जैसा स्वाद महसूस हो सकता है। यदि ऐसे किसी भी दुष्प्रभाव का अनुभव होता है तो अपने डॉक्टर से बात करें। वे लक्षणों को कम करने या उनका इलाज करने में आपकी सहायता कर सकते हैं। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपके रक्त में कैल्शियम का उच्च स्तर है या यदि आपको हृदय, किडनी या लीवर की कोई बीमारी है। कुछ अन्य दवाएं विटामिन डी तीन के अवशोषण को कम कर सकती हैं, इसलिए अपने चिकित्सक को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जो आप सुरक्षित हैं, यह सुनिश्चित करने के लिए ले रहे हैं। यह दवा गर्भावस्था के दौरान मदद कर सकती है जब आपके शरीर को अधिक विटामिन डी की आवश्यकता होती है, लेकिन बहुत अधिक आपके बच्चे को नुकसान पहुंचा सकता है। अपने डॉक्टर से चर्चा करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।